गरीब परिबारों का हो रहा निशुल्क इलाज कर रहे परधानमंतुरी का धन्यवाद प्रधानमंतुरी नरेंढर मोदी का New India Vision विकास के तमाम मानकों के अलावा ऐसे स्वस्थ भारत का सपना भी है जहां अमीर गरीब सभी को गुन्वत्ता पून स्वास्ते सुविधाओं का लाब समान रुप से मिल सके और धन के अभाव में किसी का इलाज प्रभावित न हो इस लक्षे को हासिल करने के लिए उत्तर प्रदेश में योगी आदितेनाथ सरकार द्वारा आयुश्मान भारत योजना का क्रियान ब्यान प्रात्मिक्ता के आधार पर किया जा रहा है इस योजना में लाभारतियों को पांच लाख रुपे तक निशुलक इलाज की सुविधा प्रदान की जा रही है आधार प्रदेश की सरकारी चिकेत सालियों के साथ ही प्रतिश्ठित निजी अस्पतालों को भी सूचीवध किया गया है प्रदेश में अब तक 25 मेडिकल कॉलिजों सही कुल 294 अस्पताल इस योजना से जुड़ चुके हैं आयोश्मान भारत योजना ने राज्ये के करीब 1.18 करोड परिवारों को सुरक्षा का बच्प्रदान किया है इस तरह आबादी का वह बड़ा हिस्सा जो अस्पताल के बिल का भुक्तान करने में सक्षम नहीं है उसे भी उननत चिकित सा सुविधाओं का लाब मिल रहा है समाजिक समानता की ओर यह एक बड़ा कदम है इसी के तहट जनपत संभल के चंदोसी में ऐसे लोगों का इलाज पार्थ हस्पिटल में निशुल किया जा रहा है किस योजना के तहट आपको यहां पर बर्ची करा गया है यह आई उसमान काठ के साबस है अच्छा क्या कहना चाहेंगे आप योजना के तहट योजना सही बनाई है गरीब लोगों की वह है योजना गरीब परिवार से हैं हम तो गरीब लोगों योजना से फाइदा हो रहा है हाँ फाइदा क्यों नहीं है सरकार अच्छी है गरीब लोगों का इलाज हो रहा है प्रधान मंत्री मोधी जी की बहुत ही अच्छी योजना है जिससे गरीबों को भी 5 लाख रुपे का इलाज निशुल कराने का अफसर मिल पा रहा है वही पार्थ हॉस्पिटल के संचालक डॉक्टर विरेश ने भी इसे बहुत ही अच्छी योजना बताई और मोधी जी की तारीफ प्रधान मोधी जी की बहुत अच्छी योजना है कई ऐसे कम सकम फचाच चालीश मरीज हैंरस बतास कथे जो बिस्तर में पड़ीय सढ़ए थे विती धली का उप्रेशन नहीं करा पा रहे हैं वावसीर का नहीं हार मेदय का नहीं करा पा रहे हैं दर्द से पीड़ित थे हम लोगों घर से उठा कर भी लाए हम उस लोग अपने आप भी आए बहुत अच्छा देश के लिए इस रिजना के अंतरगत गरीब मरीजियों के लिए बहुत अच्छा सही हो गई है और लोग इसका लाब अठाएं क्योंकि इसमें सारी चीज शरकार के लिए किया करते हैं मैं सरकार का एक सराहनी कदम है और सरकार के इस तरह की कदम देश्त के लिए बहुत अच्छे हैं अंगर तबीद ख़राभ हो तो एक दिन काटना हमें बहुत मुश्किल होता है इसलिए सरकार के सबसे बड़े कदमों में महत्वपूर कदम सबसे बड़ा इसी को माना जाएगा